शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के न्यूज़पेपर की हम साइंस वाले हिस्से के साथ में। आज दस सितंबर दो हज़ार तेईस है और दिन है संडे। संडे के दिन चूंकि हमारा जो मेनली फोकस रहता है वो साइंस वाली न्यूज़ के ऊपर ही रहता है, इसलिए सबसे पहले हम कवर करने वाले हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले पेज को और देखते हैं साइंस से जुड़ी प्रमुख खबरों को। तो पहली खबर यहाँ पर देखने वाले हैं वो एम्ब्रियो को डेवलप किया गया है लैब में, ह्यूमन एम्ब्रियो लैब में तैयार किया गया है, ऐसा मॉडल हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब कि मानव भ्रूण को अब हम लैब में भी बना सकते हैं, ये चीज़ अब संभव हो पाई है। अब क्या होता है ना कि एथिकल कुछ रीजन रहते हैं, कहीं समाज ये चीज़ अलाउ करता है कहीं नहीं करता। इसके अलावा कुछ टेक्निकल चैलेंजेस भी रहते हैं जिसके चलते चलते human post implantation development human post implantation development की स्टडी हम नहीं कर पाते हैं। इसके अंतर्गत क्या होता है, जैसे कि भ्रूण को भ्रूण को हमने लैब में तैयार कर लिए है, इसके बाद उसको हम कहाँ पर इम्प्लांटेशन कर दे रहे हैं, गर्भवती माता के पेट में उसको फिर से हम इम्प्लांट कर दे रहे हैं। इसके माध्यम से वैज्ञानिक लोग समझ पाए हैं इंट्रा यूटेरिन डेवलपमेंट को। इंट्रा यूटेरिन डेवलपमेंट आखिर क्या होता है, जैसे कि यदि हम इम्प्लांटेशन कर देते हैं तो जैसे अंगों का इम्प्लांटेशन होता है, किडनी चेंज कर दिए, लीवर चेंज कर दिए, और इसके लिए उन्होंने यूज़ किया था माउस नेव एम्ब्रियोनिक सिस्टम का। इसको शॉर्टकट में क्या नाम दिया गया है, इसके लिए उन्होंने जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया था वो थी ई एस सी एस। इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से embryonic and extra embryonic stem cell बन पाई थी, इनमें ग्रोथ हो पाई थी, जिसके चलते चलते सेल्फ असेंबलिंग का काम होने लगा। स्टेम सेल की तो यही खास बात रहती है कि स्टेम सेल अपने जैसी बहुत सारी कोशिकाओं को बनाना चालू कर देते हैं। तो जो एम्ब्रियोनिक और एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल है जो कि सेल्फ असेंबलिंग के लिए कैपेबल हैं, कहाँ पर mouse structured stem cell based embryo embryo model में at the post gastrulation stage. तो यहाँ पर जो चीज़ बताई जा रही है E S C S technology का इस्तेमाल किया गया है, जिसके चलते चलते एम्ब्रियोनिक और एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल में हमें वृद्धि देखने को मिली है। अनमॉडिफाइड नेव, अब यहाँ पर जो बार बार यूज़ किया जा रहा है वर्ड नेव, नेव का मतलब आप नया बोल सकते हैं या फिर जिसको अनुभव की कमी हो। इस स्टेज में क्या होता है, ये जो एम्ब्रियो होता है वो डिफ्रेंशिएट हो जाता है, अलग हो जाता है तीन primary founding tissue type body में।
अब अगला जो स्टेप क्या होता है, जिसको हम अनमॉडिफाइड नेव बोल रहे हैं, इस कंडीशन में हमारा जो भ्रूण है, एम्ब्रियो है, गर्भ है, वो तीन primary founding tissue type body में अलग अलग हो गया है। एक बॉडी, एक टिश्यू वाली बॉडी, एक टिश्यू वाली बॉडी, इस प्रकार से वो कहना चाहिए अलग हो गया है। लेकिन पहली बार क्या हुआ है ना कि वैज्ञानिक लोग एक्सटेंड कर पाए हैं अपनी फाइंडिंग को फ्रॉम माउस टू ह्यूमन। चूहों के ऊपर प्रयोग किया गया है, इसके बाद इसको एक्सटेंड किया गया है ह्यूमन में, और इसके लिए उन्होंने यूज़ किया था genetically modified human naive embryonic stem cell का। किसका इस्तेमाल किया है इसके लिए उन्होंने genetically unmodified human naive embryonic stem cell का इस्तेमाल किया था। अब जो मॉडल है हमारा, इसमें हमें कुछ चेंजेस भी देखने को मिल जाते हैं। वैज्ञानिक लोग इतने एबल हो गए थे कि वो डेवलप कर सकें एक complete model of human embryo in the lab. मतलब इन्होंने कंप्लीट मानव गर्भ, मानव भ्रूण को तैयार कर लिया है लैब में, और इसमें implant from implantation into uterus, कैसे करके इसमें इम्प्लांटेशन का काम किया गया था यूटेरस में टू चौदह डेज आफ्टर फर्टिलाइजेशन। अब जैसे ही फर्टिलाइजेशन हुआ था, इसके चौदह दिन के बाद जो है इम्प्लांटेशन का काम किया गया था, और इसी के माध्यम से उन्होंने ह्यूमन एम्ब्रियो तैयार कर लिया है। ये हमारा जो मॉडल है, मॉडल बनाया गया है, ये थ्री डी स्ट्रक्चर को कॉपी करता है, मिमिक्स करता है, नकल करता है। Key hallmark of the post implantation human embryo up with all the known feature found in normal embryo around two week old. तो जैसा कि नॉर्मल दो वीक का गर्भ होता है, ठीक उसी प्रकार से हमने ह्यूमन एम्ब्रियो तैयार किया है और इसको फिर से जो है महिला के गर्भ में हम एंटर करा सकते हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है कि एस जो stem cell based embryo like structure होता है या फिर एस ई एम जिसको हम बोल रहे हैं, इसको डेवलप किया गया था बिना स्पर्म के, बिना एग के या फिर बिना किसी वॉर्म के। According to the researcher at Weizmann Institute of Science in Israel, the model secreted a hormone that turned a chemical pregnancy test to positive. इस मॉडल के अंतर्गत बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो हार्मोन उत्सर्जित हुआ था, सेक्रेटेड, सेक्रेटेड मतलब होता है स्रावित होना, बाद में ये कमेरिकल प्रेगनेंसी टेस्ट के मामले में पॉजिटिव पाया गया था। इस मॉडल ने क्रिएट किया था organisation of all known lineage and compartment of early post implantation human embryo.
इसके बाद वाली जो न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं वो किडनी, जिसको हम हिंदी में वृक्क बोलते हैं। किडनी ट्रांसप्लांट फेलियर को डिटेक्ट करने के लिए एक इम्प्लांटेबल डिवाइस बनाई गई है, इससे रिलेटेड है। तो यहाँ पर पिक्चर के माध्यम से आप देख सकते हैं किडनी के पिक्चर बनाए गए हैं। किडनी जिसको हम हिंदी में वृक्क बोलते हैं, तो मनुष्य और अन्य जो स्तनधारी होते हैं उनमें उत्सर्जन का एक माध्यम होता है किडनी। इसका वजन लगभग एक सौ चालीस ग्राम रहता है और इसके दो भाग हैं। दो भाग मतलब एक बाहरी भाग और एक होता है अंदर वाला भाग। तो बाहरी भाग को हम कॉर्टेक्स बोलेंगे और अंदर वाला हिस्सा मेडुला कहलाता है। इसमें बहुत सारी वृक्क नलिकाएं रहती हैं। ऐसा नॉर्मली हमको ये दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें बहुत सारी नालियां बनी रहती हैं जिनको हम नेफ्रॉन बोलते हैं। नाली, नेफ्रॉन, ये चीज़ हमें याद रखना है। और नेफ्रॉन ही वृक्क की कार्यात्मक इकाई रहते हैं। प्रत्येक नेफ्रॉन में एक छोटी सी प्यालीनुमा संरचना होती है, इसको हम बोमेन संपुट बोलते हैं। इसके बारे में भी आपने कभी ना कभी सुना ही होगा। ये जो बोमेन संपुट होती है, पतली रुधिर कोशिकाओं का एक ग्लोमेरुलर ग्रो ग्लोमेरुलस पाया जाता है, जिसको हम कोशिका गुच्छ बोलते हैं, जो दो प्रकार की धमनियों से मिलकर के बना हुआ है। तो जो यहाँ है, यहाँ पर आपको बोमेन संपुट, नेफ्रॉन जैसी चीज़ों को याद रखना है। किडनी यदि हम कभी भी पढ़ते हैं तो। यदि हम मेनली इसके कामों की बात कर लें तो वृक्क का जो प्रमुख कार्य रहता है रक्त के प्लाज्मा को छान करके शुद्ध बनाना, मतलब इनमें से अनावश्यक और अनुपयोगी पदार्थों को जल की कुछ मात्रा के साथ मूत्र के द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, मूत्र का छनना भी इसको बोलते हैं। इसी के माध्यम से पेशाब छनता है। वहीं यदि हम बात करें वृक्कों की जो रुधिर की आपूर्ति रहती है अन्य अंगों की तुलना में बहुत ज़्यादा रहती है। वृक्क में, किडनी में प्रति मिनट औसतन एक सौ पच्चीस मिली, मतलब दिन भर में एक सौ अस्सी लीटर खून फिल्ट्रेट होता है। इसमें से एक दशमलव चार पाँच लीटर मूत्र रोजाना बनता है और बाकी का जो फिल्ट्रेट वापस रक्त में अवशोषित हो जाता है। वहीं यदि हम बात करें नॉर्मल मूत्र में पंचानवे परसेंट जल रहता है, दो परसेंट नवल रहता है और दो दशमलव सात परसेंट यूरिया और पॉइंट थ्री परसेंट यूरिक अम्ल रहता है। और जो मूत्र का रंग रहता है नॉर्मली हल्का पीला रहता है। इसका रीजन है यूरोक्रोम। यूरोक्रोम के चलते चलते इसका कलर पीला हो जाता है और यूरोक्रोम जो है हीमोग्लोबिन के विखंडन से बनता है। वहीं मूत्र के अम्लीय मान की बात करें तो इसका जो मान होता है सिक्स होता है।
अब हम चलते हैं न्यूज़ की तरफ और देखते हैं न्यूज़ को। तो इसमें बताया जा रहा है कि एक इम्प्लांटेबल सेंसर तैयार किया गया है, इसी के माध्यम से हम एडवांस वार्निंग सिस्टम लगा सकते हैं किडनी ट्रांसप्लांट फेलियर में। और ये जो प्रयोग किया गया है वो रैट्स में किया गया है, as much as several week earlier than commonly used biomarker of kidney function. तो काफ़ी हफ्ते पहले हम इस चीज़ का पता लगा सकते हैं कि जो ट्रांसप्लांट है वो कहीं फेल तो नहीं हो गया है। The device tested in a rat model of kidney transplantation, इसका इस्तेमाल हमने चूहों में किए थे, किडनी का ट्रांसप्लांटेशन किया गया था और ये हमें प्रोवाइड करता है continuous monitoring of organ temperature and thermal conductivity, detecting inflammatory process associated with graft rejection. इसकी माध्यम से बहुत सारी चीज़ें हम मॉनिटर कर पा रहे हैं, जैसे कि ऑर्गन का टेम्परेचर कितना है, थर्मल कंडक्टिविटी कितनी है, इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस तो नहीं हो रही जिसको हम एसोसिएट कर सकते हैं ग्राफ्ट रिजेक्शन से रिलेटेड, मतलब बॉडी में कहीं कोई जलन वगैरह तो नहीं हो रही है। इसके अलावा blood and urine biomarker are often used to detect rejection. Blood और यूरिन बायोमार्कर का इस्तेमाल हम करते हैं रिजेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए, पता लगाने के लिए। लेकिन but factors unrelated to kidney function can alter this biomarker. इसके बाद वाली जो न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं ये लोकेशन के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये जो हंगा टोंगा इरप्शन है इसके चलते चलते फास्ट वॉल्केनिक फ्लोस हमको देखने को मिला था। ये पिक्चर में आप देख सकते हैं समुद्र के भीतर से ये ज्वालामुखी का उद्गार हुआ था और इसका जो लावा था, इसका जो कूड़ा कचरा राख जो भी था एकदम ऊपर उठा और ऊपर उठने के बाद बिल्कुल सीधा का सीधा पूरा नीचे गिर गया और तेजी के साथ में फिर आजू बाजू में ये फैलना चालू हो गया। बहुत स्पीड के साथ में ये काम हुआ था और इसकी स्पीड आप आगे जान पाएंगे कि कितनी स्पीड से ये इसका जो मलबा है इधर उधर भाग रहा था। यहाँ पर हमको जो है सबमरीन वोल्केनो के बारे में जानना पड़ेगा। सबमरीन वोल्केनो का यहाँ पर उल्लेख किया गया है। तो सबमरीन वोल्केनो जो होते हैं अंडर वाटर या फिर अंडर वाटर वेंट्स या फिर फिशर्स माने जाते हैं अर्थ की सरफेस में, from which magma can erupt. समुद्र के अंदर आप देखेंगे यदि किसी प्रकार से अर्थ की सरफेस में मैग्मा निकल रहा है तो इसको हम बोलते हैं सबमरीन वोल्केनो। बहुत सारे जो सबमरीन वोल्केनोस होते हैं ये टेक्टोनिक प्लेट के फॉर्मेशन के किनारे किनारे ही हुआ करते हैं ज़्यादातर, जहाँ पर टेक्टोनिक प्लेटें आपस में टकरा रही हैं या फिर उनका फॉर्मेशन हो रहा है, जिसको हम मिड ओशियन रिज भी बोलते हैं।
The volcanoes at mid ocean ridge alone are estimated to account पचहत्तर percent of the magma output on the earth. हमारी धरती में जितना भी मैग्मा अभी तक पहुंच पाया है उसका पचहत्तर परसेंट हिस्सा इसी प्रकार की ज्वालामुखी है। और इसी प्रकार की ज्वालामुखी के चलते चलते समुद्र में आप पत्थर जैसी संरचनाएं या फिर द्वीप देखते हैं और वहीं पर फिर पेड़ पौधे जीव जंतुओं का जन्म होता है। इसका एरप्शन दो हज़ार बाईस में हुआ था और ये सबमर्ज्ड हंगा टोंगा हंगा हापाई वोल्केनो है, काफ़ी लंबा नाम इसका रखा गया है। इसके चलते चलते fast moving and destructive under water debris flow हमको देखने को मिला था। एक तो तेजी से मूव कर रहा है और दूसरा रास्ते में जो भी चीज़ आ रहा है उसको डिस्ट्रक्ट कर दे रहा है ये अंडर वाटर डेब्रिस। और इसके इससे क्या हुआ, हमने जो टेलीकम्युनिकेशन की केबल समुद्र के भीतर में बिछाए थे वो भी प्रभावित हुए थे। एक नई स्टडी ये बताती है कि रॉक एंड एश जो कि निकला था हंगा इरप्शन से collapsed vertically and directly into the ocean and traveled as an extremely fast moving highly destructive underwater debris flow। एकदम से ऊपर उठा और तेजी के साथ में फिर इधर उधर भागने लगा था। वहीं यदि हम सबमरीन डेंसिटी करंट की बात करें तो ये ट्रेवल कर गया था सौ किलोमीटर से भी ज़्यादा सी फ्लोर से यदि हम बात करें, और इसकी जो स्पीड है मैक्सिमम एक सौ बाईस किलोमीटर प्रति घंटा की हो गई थी। तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा इससे नुकसान हुआ होगा। इसके बाद अगली जो जानकारी यहाँ पर हम साइंस की देखने वाले हैं वो रेयर डिसीज़ से रिलेटेड है। रेयर डिसीज़ से कैसे करके हम हमारे देश के लोगों को बचा सकते हैं। नॉर्मली एक टर्म हम यूज़ कर रहे हैं जिसको बोल रहे हैं ऑर्फन डिसीज़। इसका इस्तेमाल हम बहुत सारे रीजन से रीजन के चलते चलते कर रहे हैं। Rarity made them difficult to diagnose. अब ऐसी जो चीज़ है, ऐसे जो केसेस हैं, ऐसी जो बीमारियां हैं बहुत ही कम हो रही हैं, रेयर हो रही हैं। इसका मतलब ये है हमें डिफ़िकल्टी जा रही है उनको डायग्नोस्ट करने में, उनको पता लगाने में। Because young medical practitioner may not have seen even one case, क्योंकि नए नए जो बच्चे मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं उन्होंने अभी तक इस प्रकार के केसेस नहीं देखा है। इसको हम बोल रहे हैं ऑर्फन डिसीज़ या फिर rare disease. For the same reason not much research was carry out in these rare disease, और बहुत ज़्यादा रिसर्च जो है अभी तक नहीं हो पाई है इस प्रकार के रेयर डिसीज़ को लेकर के। तो यहाँ पर जो मेन चीज़ है इस सिचुएशन की यदि हम बात करें तो यहाँ पर हमें अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है डिसीज़ को लेकर के, एंड जो जीनोमिक टेक्नोलॉजी है ताकि हम डायग्नोज कर पाएँ उनको हैज़ स्प्रीड। बहुत सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जहां पर रेगुलेटरीज जो बॉडी हैं ऑफर करती हैं इंसेंटिव ताकि प्रमोट किया जा सके इसमें इन्वेस्टमेंट फार्मास्यूटिकल हो, ताकि ये जो निगलेक्टेड इलनेस है, बीमारियां हैं इनके ऊपर रिसर्च किया जा सके।
एक्सपेक्टेडली इस प्रकार का जो मूव है वो हाईलाइटेड किया गया था इंटरेस्ट इन ऑर्फन ड्रग के नाम पर। दो हज़ार नौ से लेकर के दो हज़ार चौदह के बीच में half of all approval made by the F D A were for rare ailment and cancer. दो हज़ार नौ से लेकर के दो हज़ार चौदह के बीच में हम देखेंगे ज़्यादातर जो दवाई दारू के लिए अप्रूवल मिला है उसमें इसी प्रकार के रेयर डिसीज़ हैं, कैंसर की बीमारियां हैं। इसके बाद यदि हम कॉस्ट की बात कर लें, इस प्रकार इनके इलाज के लिए यदि हम कॉस्ट को शामिल करें, उसमें थेरेपी शामिल है, are prohibitive specially from an Indian view point. Estimates put this cost एक मिलियन से लेकर के बीस मिलियन पर ईयर। यदि इसका खर्चा हम देखेंगे तो कितना खर्चा बैठ सकता है इसका, एक मिलियन से लेकर के बीस मिलियन पर ईयर हो सकता है। इनिशिएटिव बाय ग्रुप्स, लेकिन कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं, संगठन ऐसे हैं जिनकी तरफ से कुछ इनिशिएटिव लिए गए हैं, जहां पर आप देख सकते हैं। ग्लोबल नंबर ये बताते हैं कि लगभग सात हज़ार रेयर डिसीज अफेक्ट करते हैं तीन सौ मिलियन पीपल को। By extrapolation India should have सत्तर मिलियन केसेस, लेकिन इंडिया अकेले में सत्तर मिलियन केसेस देखे गए हैं। अब चूंकि हम हॉस्पिटल की बात करें, इंडियन हॉस्पिटल हॉस्पिटल की बात करें, reported less than five hundred of these disease. पाँच लगभग हॉस्पिटल में रिपोर्टिंग की बात करते हैं तो इनकी जो रिपोर्टेड है वो लगभग पाँच सौ बताया जा रहा है। हमारे पास में इतना ज़्यादा एपिडेमियोलॉजिकल डाटा अवेलेबल नहीं है जिसके चलते चलते हम पता लगा सकें कि रेयर डिसीज कैसे करके हो रहा है। Sophisticated clinical genomic tool are often needed to confirm these disorder. हमारे पास में क्लिनिकल जीनोमिक टूल होना चाहिए, उसी की मदद से हम इस प्रकार के डिसऑर्डर का पता लगा सकते हैं। तो यहाँ पर बताया जाता है एक संस्था का नाम, जैसे संस्था नहीं सॉरी गवर्नमेंट का जो national policy for treatment of rare disease है, केवल और केवल रिसेंटली स्टार्ट किया गया है ताकि इस क्षेत्र में काम किया जा सके। Disease prevailing in our countries include cystic fibrosis, hemophilia, lysosomal storage disorder, sickle cell anemia and इस प्रकार से ये बीमारियों के नाम यहाँ पर बताए गए हैं। सिटीजन का जो इनिशिएटिव होता है ये एक और हाईलाइटेड प्रोग्रेस माना जाता है इंडिया में इस प्रकार की बीमारियों को लड़ने के लिए। एक गुड एग्जाम्पल आप देख सकते हैं डार्ट का है, the dystrophy annihilation research trust, इसका नाम यहाँ पर बताया गया है। एक ऐसी संस्था है जो कि बहुत सारे जो पेरेंट पेशेंट है ना, उनके पेरेंट के द्वारा इसका निर्माण किया गया है।
ऐसे पेरेंट के जो बच्चे थे वो डुसानेस मस्कुलर डिस्ट्रॉफी से पीड़ित थे। इस कंडीशन में हमारी जो मसल्स होती हैं ना in the pelvis begin to waste away from the age of three. तीन साल की उम्र से हमारी जो मसल्स हैं ना उसमें बीमारी लगना चालू हो जाता है, उनमें अनियमितता आने चालू हो जाती है। इसमें पार्टनरशिप करी गई है आई I T and AIIMS की मदद से, जो कि लोकेटेड है जोधपुर में। The trust has begun a clinical trial of an efficient and personalized antisense oligonucleotide based therapeutics regimen for this dystrophy. तो इसके लिए किस साइंटिफिक टर्म का यूज किया गया है, ये नाम यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं लेप्रोसी की बीमारी के बारे में। इसमें लेप्रोसी की बीमारी का जो इंसिडेंट का रेट है वो पॉइंट फोर फाइव पर दस हज़ार पॉपुलेशन है। लगभग मतलब दस हज़ार की पॉपुलेशन में हम देखेंगे तो एक से आधे व्यक्ति में ये बीमारी हमको देखने को मिल रही है। इसको भी हम जो है रेयर डिसीज के तौर पर मानते हैं इंडिया में। But much remain to done restrict the spread of this disease. लेकिन अभी बात वही है कि हम कैसे करके इस बीमारी को रोक सकते हैं। लेप्रोसी एक गुड एग्जाम्पल है कि कैसे करके रिसर्च किया जाए इस प्रकार के डिसीज को, can have societal benefit, और इसका सोसाइटी में काफ़ी कुछ फायदा मिलने वाला है। अभी हाल फिलहाल में जो रिसेंट रिसर्च किया गया है वो है सिंथेटिक एंटीबायोटिक रिफापेंटाइन, जिसका वाइडली यूज हम करते हैं ट्यूबरक्लोसिस की बीमारी में, has shown that single dose of this drug, यदि हम इसका एक सिंगल डोज दे देते हैं जब एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है हाउस होल्ड को, ठीक है, जो कि लेप्रोसी की बीमारी से संबंधित है, curtailed the spread of leprosy to them over a four year study period. यदि हम जो है एक दवाई है रिफापेंटीन, इसका इस्तेमाल यदि हम लेप्रोसी वाले पेशेंट को करते हैं तो इससे काफ़ी कुछ फ़ायदा यहाँ पर मिलता है। Such findings may help fulfil our government's aim of leprosy free India by दो हज़ार सैंतालीस। तो हमने लेप्रोसी की बीमारी को ख़त्म करने के लिए टारगेट निर्धारित किया है कि दो हज़ार सैंतालीस तक हम इंडिया को लेप्रोसी से फ्री करेंगे, तो ये टारगेट हम अचीव कर सकते हैं। अब वहीं यदि हम लेप्रोसी की बीमारी की बात करें कि लेप्रोसी के अंतर्गत कौन कौन से लक्षण हमको देखने को मिलते हैं, तो लेप्रोसी जिसको हम हैंसन्स डिसीज भी बोलते हैं, एक क्रोनिक क्यूरेबल इन्फेक्शियस डिसीज है। मेनली ये हमारी नर्व को डैमेज करता है एंड स्किन लीजन, स्किन में कहीं पर घाव हो गया है, इसके अलावा हमारा जो नर्व है उसको डैमेज कर देता है। ये जो लेप्रोसी की बीमारी है वो बैक्टीरियम माइकोबैक्टीरियम लेप्रेई के चलते चलते होता है और ये मेनली अफेक्ट करता है हमारी स्किन को, आई को, नोज को, पेरिफेरल नर्व को। और जाहिर सी बात है यदि इसने हमारे नर्व सिस्टम को प्रभावित कर दिया, तंत्रिका तंत्र को प्रभावित कर दिया, तो हमारा जो दिमाग है उसकी जो कैपेसिटी है कहना चाहिए काफ़ी कम हो जाती है। तो लेप्रोसी की जो बीमारी होती है ना, नॉर्मली इसको हम ओल्ड एज की बीमारी बोलते हैं। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ते जाएगी, ठीक है, एक क्रॉनिक इन्फेक्शियस डिसीज है जो कि बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम लेप्राई के द्वारा फैल रहा है। ये ओल्ड एज